बंगाल के अंदर दुर्गा पुजा होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए जरा जोर से बोलो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए और जोर से बोलो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए दुर्गा पूजा के लिए कौर्ट में से पर्मिसन लेनी पड़ती है सरस्वती पूजा होनी चाहिए है नहीं होनी चाहिए जोर से बोलो होनी चाहिए है नहीं होनी चाहिए सरस्वती पूजा बन करा दी थी ये तो दबाव आया भाजपा का कि दिदी सालों के बाद सरस्वती पूजन करती हुई दिखाई पड़ी है मुझे तो बहुत अच्छा लगा दिदी सरस्वती पूजन कर रही है मगर दिदी बंगाल की जनता को मालूम है आपने स्कुलों में सरस्वती पूजन बन करा दिया है मित्रो यहाँ पर जही स्रिराम का नारा लगना चाहिए और जोर से बोलो लगना चाहिए और जोर से बोलो लगना चाहिए और जोर से बोलो लगना चाहिए और नहीं लगना चाहिए अब दीदी को घुसा आजाता है कि मेरा अपमान कर रहे हैं बला दीदी जैसरी राम के नारे से आपका क्या अपमान होगा होता है माता है बताए किसी का अपमान होता है क्या होता है हम नहीं डरते दीदी आपसे ये बंगाल की जनता भी नहीं डरती ये 24 परगनाक शेतर की जन गंगा सागर की जनता भी नहीं डरती मेरे साथ आप जैस्रियाम का नारा लगाएंगे क्या बोलिए लगाएंगे जोर से पीछे बोलो लगाएंगे जैस्रियाम का नारा तो मैं जोर से लगाता हूँ ममतादीदी के कानों तक जैस्रियाम का नारा चाहिए मेरे साथ दोनों माताए बेने भी उठाईे दोनों हाथ और जोर से बोलिए जय श्रीराम जय श्रीराम जय जय श्रीराम जय जय श्रीराम मित्रो यह जय श्रीराम का नारा तुरुष्ट्री करण के खिलापद का प्रती ही खए प्रती ही खए और यह नारा हमारी परिवतन यात्रा का भी प्रती जैसे सोनार बंगला का वादा लेकर ये परिवर्तन यात्रा निकली है हम जय स्रीराम के नारे को लेकर बंगाल के घर-घर तक जाने वाले हैं माताओ भाईो बेनो आज ये यात्रा सुरी हो रही है मेरा आप सबसे निवेदन है कि गाउं गाउं में सहर सहर में गली गली में यात्रा के साथ एक जुटता दिखाईए यात्रा के समर्थन में खड़े हो जाईए कमल के निसान को प्यार से स्वागत करिए और नरेंद्र मोदी जी को सोनार भांगला बनाने का एक मौका दिजी एक मौका दिजी